क्या अक्सर ऐसा आपके साथ भी होता है कि आप चीजे रखकर भूल जाते हैं? बोलते बोलते आप ये याद करने लगते हैं कि आप बोलना क्या चाह रहे थें? दुनिया भर में 55 मिलियन लोग डिमेंशिया के सिकार हैं सिर्फ अमेरिका में ही 6.5 मिलियन यानी के तकरीबन 65 लाख लोग अल्जाइमर के मरीज हैं डिमेंशिया से जूज रहे लोगों में 70 फीसदी को अल्जाइमर होने का खत्रा होता है डिमेंशिया के 70 फीसदी मरीजों की उम्र 75 साल से ज्यादा होती है लेकिन ढूकिये इसका ये मतलब बिलकुल नहीं है कि उससे कम उमर के लोगों में भाषा सीखने या बोलने में दिकत भी हो सकती है इसके अलावा नियमित रूप से चीज़ों को रख कर भूलना भी हो सकता है इसका एक लक्षन Alzheimer के संकीत जो है वो आपको तकरीबन तकरीबन 10 से 20 साल पहले ही दिखने शुरू हो जाते है अब सोचने वाली बात ये है कि जिस बिमारी के लक्षन आपको 20 साल पहले दिख रहे हो उससे बच क्यों नहीं सकते अकसर ये माना जाता है कि Alzheimer जो है वो उम्रे ढलने के निशानी है लेकिन रुकिये जरा सोचे ये उम्रे ढलने के निशानी नहीं ये एक बिमारी है समय रहते हैं अगर इसका नियदान हो तो आपको मदद भी मिल सकती है Alzheimer क्या है? किसे Alzheimer होने का खत्रा ज्यादा है? और आप कैसे इस खतरनाक बिमारी से बच सकते हैं? इन सभी सवालों के जवाब पाते हैं अज World Alzheimer Day पर एक्सपर्ट के साथ मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर सचिन कांधारी और जूम पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं डॉक्टर समीर भाटी स्वागत है स्वागत है डॉक्टर सचिन सबसे पहले तो हमारे दर्शकों को यह बताईए कि Alzheimer क्या है और इसके शुरुवाती लक्षन क्या हो सकते हैं देखे Alzheimer और dementia दोनों को एक जैसा मानना ठीक नहीं है हला कि Alzheimer में दिमेंशिया होता है जिसको भूलना या बात भूल जाना चीजे बूल जाना बदिमेंशियों और करनों से भी होता है but Alzheimer एक मेंली जेनेटिक बिमारी से जादा लिंक है रदर दन लाइस्टायल से विरस दिमेंशिया लाइस्टायल डिपेंदेंट है Alzheimer को जैसे आपने बताया ऐर्ली ओंसेट होता है जो तीन से पांच पसंट लोगों में हैं जिसको बोलते हैं कि 55 साल से कम उमर में है जिसको LOAD बोलते हैं, Late Onset और पीपल जिनको पैंसर साल की उमर के बाहते है, तब दिनिए प्रसंट पीपल इसको पहले पकड़ पाना जो है जिसको चार स्टेज में बांते हैं, पिला है जिसको बोलते है, Mild Cognitive Impairment, M.C.I. जिसका मतलब है कि समझ भूल में हलकालका confusion, जिसको brain fog बोलते हैं कि नमबर भूल गे, नाम भूल गे, यह थोड़ा confusion रह रहा है, जैसे आज कल बहुत कॉमनली हम सब को routine life भी रहता है, उसके बाद इसको mild, moderate and severe में define करते हैं, mild में confusion बढ़ जाता है, moderate में confusion के साथ साथ भूलना, चीजे रखके भूल जाना, and severe में you have psychiatric symptoms also, जैसे anxiety, एकदम psychogenic behavior जिससे कि आप इसे बाहर हो जाना, पहचानना पाना बिलकुल भी, तो इसकी शुरुवाती लक्षन जो है, वो पहचानने के लिए, आपको एक mild, एक testing required रहती है, जिससे कि जगर आपको यह दिक्कत आ रही है, अभी तक जो testing मौझूद थी, that was only based on questionnaire कि आपको कुछ सवाल पूछे जाएंगे, जिसको बैटरी बोलते हैं, जिसको एक तरह से MMSE, यह ACOR है for Alzheimer's, उसमें कुछ सवाल पूछके हम आपका brain score निकालते हैं, कि हाँ, आपका दिमाग या cognition कितना काम कर रहे है, 30 में सगर 24 का score रहे कि इसमें cognition impaired है, और उसके रिसाब से बीमारी की stage defined की जाती है, लेकिन यह testing जो है बहुत इसमें, it's never sure 100% की कितना आम कर रहे है, इसमें now we have some new AI-based test, technology-based, there is something called DBFS, जिसका मतलब Digital Brain Functional Screening, जिसमें computer पे test करके 15-20 minute में, आप उसका score निकाल सकते हैं, डॉक्टर के दवारा कि आप के दिमाग के functions कैसे काम कर रहे हैं, क्या आपको mild cognitive impairment है की नहीं है, अगर इस सब चीज़े मालूम पढ़ सकती हैं, तो आप शुरुआत में ही उसकी care कर सकते हैं, care provider के लिए, doctor के लिए, family के लिए, और patient के लिए, सब एक रास्ता बन जाता है पहचाने का, कि symptom बढ़ने की उम Dr. Sameer, हमें ये बताएं कि अगर समय रहते आप लक्षनों को पहचान जाते हैं, कि कौन से वो लक्षन है या आप उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, कि Alzheimer या dementia का खत्रा आपको हो सकता है, तो कौन से ऐसे शुरुआती टेस्ट हैं, या किस तरह से आप डाग्नोज कर सकते ह और ताकि आप अपने खत्रे को कुछ कम कर सकें. अभी बिल्कुल जैसे डॉक्स साब ने भी ठीक तरीके से बताया है, कि थोड़ा लोग एक बर ये जानने कि भई, dementia और Alzheimer डिफरेंट है, मतलब dementia शब्द एक पूरा umbrella, उसमें कई और भी कारण होते हैं, उसके dementia के बड़े एक multiple reason होते हैं, खास तोर पे आज जैसा World Alzheimer Day है, और Enzymer Day को लेकर जादा, Enzymer बिबारी को लेकर लोग बहुत जादा awareness नहीं है, इस पे पहले अगर हम बात करें Enzymer की, तो देखे इसका कारण कुछ हो सकता, आपकी nerve degeneration, आपकी जो nerve है, वो degenerate हो रही है, उससे पूड रही है, दूसरा कारण एक होता है, बीचा amyloid, मतलब प् हम बात करते हैं, कि हमारी वैसल में फ्लाग पॉर्मेशन का, आपकी जो memory के कैमिकल्स हैं, वो कम हो रहे हैं, इसके अलावा अगर हम देखें तो जो आप इसकी डिमेंशिया की बात कर रहे हैं, देखें डिमेंशिया के लिए तो पेशिंट जो आते हैं कई पर टेस्ट करान हैं, उनके कई और दूसरे रीजन भी होते हैं, उनको हो सकता है, फैले स्ट्रॉक या लगवा हुआ हो, ब्लड प्रेशर की वज़े से उनका ब्रेन डेमेज हुआ हो, तो वो फिर एक वैस्कुलर डेमेंशिया हो गया, वो दूसरा एक कारण हो गया, अधर वैसे जैसे आप बात करते हैं, वैतमीं B12 deficiency, तो यह अगर आपकी deficiency है, तो फिर चीजे यह करेक्ट हो जाती है, आप अपना supplementation और चीजे ठीच करते हैं, हाइपो थायरोडिसम में, मतलब थायरोड की प्रॉप्लम में भी देमेंशिया देखा गया है, तो यह रिवर्स दिमेंशिया के अंद जिसके अंदर की फिर उसको रिवर्स करना काफी मुश्मिल होता है, अर्ली स्टेज में डिटेक्ट करने के लिए बिल्कुल जैसा AI-based आशकर टूज आ गये हैं, इसके साथ-साथ हम कुछ चीजे और होती हैं, जैसे बैट स्कैन होता है, उसमें हम एमलोड प्लाक्स का पता लगा सकते हैं, तो वो भी अगर आपकी नियूरोलोजिस्ट को लगता है, जरूरत है कराने की, तो वो कराया जा सकता है, और कि अदरवाइस इसमें सेट आफ टेस्ट होते हैं, जिसमें सबसे फर्स्ट तो पीनिकली एग्जामिनेशन होता है, नियूरो साइकलोजिकल असे पर मेंजर हमने कई बार जब देखे हैं, तो रिस्क फेक्टर में देखिए, एक तो मॉडिफाइबल रिस्क फेक्टर है, ज्यादा तर जो देखा है 80-90 परसेंट, वो तो फिर भी हम कहेंगे कि आपकी जीवन शेली से संबंधिती है, जितमें कि अगर आपको कार्डियो व जीव एक जीवन जीवन आपनिया वाले लोग हैं, और अप्स्रेटिव स्लीव अपनिया वह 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 बड़ा कारण बनता है, डिमेंशिया और इल्जाइमर का, बाकी टेस्ट करने का देखे हैं ए फाइदा जीए है कि कई बार सुदो एल्जाइमर की हम प्रॉंग लाइ मुझे लगता है आज जो लाइफस्टाइल हम सब जी रहे हैं, सब ही को कुछ ना कुछ हिन में से मिल गया होगा कि ये तो एक सिंपम शायद मेरे पास भी है, तो ये कैसे समझा जाए कि आपकी लाइफ, नॉमल लाइफ में जो आप चीजे भूल रहे हैं या ब्रेन फॉग लेकिन ये सारी वो चीजे हैं जो जाधा तर लोग इस समय में जो लाइफस्टाइल जी रहे हैं उसमें फेस कर रहे हैं तो आप ये वो कौन से ऐसे यूनीक लक्षन होंगे जब आपको ये समझना चाहिए कि आप दिमेंशिया या अल्जाइमर की तरफ बढ़ सकते हैं और यहां और इस वक्त आपको अब डॉक्टर के पास जाना चाहिए पर आज कल तो जो फर्स टैप पर रिजिस्टर होने तक कई टाइम नहीं लेते क्योंकि हम इतना जादा मल्टी टास्किंग अनिताजी करते हैं कि एक साथ हम पांच-पांच अगर काप कर रहे हैं तो डेफि इस वज़े से भूल जाते हैं हम इवन फॉण उठाया फून उठाने के बाद हमने यह नहीं पता होता है कि हमने किस लिए फॉन उठाय था दॉक्तर सिर्चिन यहां पर दो शब्द इस्तेज हो ए डॉट इसोधार रिखर दोनों में तिर्फिरेंच भी संजना बहुत जरूर यह क्या यह एक वाणा जा सकता है कि अलजाइमर जो है बढ़ डिमेंशया जो है वह अल्जाइमर की पहली स्टेज़ यह शुरुवात है अ अवजयामर होने से पहले आपको डिमेनशिया होगा आपक दोनों के फर्ग को समग सबगें हैं हर समाइब में bum rep allows not leer यहां कि इंतुों कि बोल जाना के भी बते कारण है जिस अशनर ने बताया बिप्रशन हो गिया थिर्राइड हो गिया Most commonly Vascular Dementia, और इसके लावा कुछ बीमारियां नीमेंपिक डिजीज, frontal lobe Dementia, कुछ सर्जिकल बीमारियां जैसे दिमाग में पानी काथा होने जिसकों बोलते हैं, Normal Pressure, Hydrocephalus, इन सब चीजों में भी Dementia नजर आता है। क्लिनिकली जब डाउट पड़े, मानलो फिजीजन को की फैमिली हिस्ट्री है, तो कुछ टेस्स करने पड़ते हैं, जिसे मालूम पड़ता है कि ये Dementia, Vascular Dementia है, किसी और कारण से है, या फिर ये Alzheimer's है, कुछ एक टेस्स जो जहां पर बहुत ज़्यादा डाउट की तरफ जा पड़ सकता है कि आपको Alzheimer's है कि नहीं, शुरू आख जाँ जब 20-25 साल पहले इट वस्ट्री नी क्लिनिकल डाउट डाउट जाइमर, उसके बाद इसके बेस्ट बेस्ट कर सकते हैं, जैसे अमलाइड जमा होने से दिमार के अंदर नसाओ के अंदर जनेटिक प्रॉब्लम से ख 맞는, शुरू होता है, लेकिन वेस्कला डिमेंशा में वो दिक्कत नहीं दिखाई देती है, पैट सकान में एसकला डिमेंशा की पिक्चर डिफेरेंट रहती है, यर जायें, इंदर चोटे चोटे के स्टोकश के लेते हैं इसका चैहां एकले, इसका हाई पलगे जपहें, त तो डॉक्र सचीन, इसको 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 लिया जा सकता है, हाला कि प्रिवेंशन के मैं बात कर रही हूं यहाँ पर, कि अगर आप अपनी लाइस्टाइल को ठीक रखते हैं, खान पान ठीक रखते हैं, तो काफी हद तक आप दिमेंशिया या अल्जाइमर के खतर को टाल सकते हैं अल्जाइमर के बारे में यह शोर लही नहीं कह सकते हैं, बिकाज मैसिमम केसिज में जनेटिक है, जीन बेस्ट है, यह फैमिली में चलता है, इसलिसका इंसिदेंस जादा बट रहा है, जितना मलंबा जींग उतने चैंसे जादा है कि हमें यह बीमारिया नहीं लेकिन को अवाइड यह जरूर कर सकते हैं और मॉडिफाय भी कर सकते हैं, जी, डॉक्टर समीर, क्या ऐसा किया जाए कि आप डिमेंशिया से बच जाएं, यहां पर यह भी जरूर बताईएगा, डॉक्टर सचिन ने एक बात कही थी, अनुवांशे की यह हो सकता है, जाद अतर माम में, तो जिन लोगों के परिवार में पहले कभी डिमेंशिया या अल्जाइमर के बिमारी हुई, वो किन बातों का ध्यान रखें, कि वो फ्यूचर में इस रोग से बच कर रह सकें, अर्ली उम्र में किसी को अल्रेडी फैमली के अंदर, मतलब जैनेटिकली रिस्क फैक्ट कि अर्ली जितना आपने इसको जितना अर्ली कैच किया, तो इसके प्रोग्रेशन पर आप काम कर सकते हैं, क्योंकि रिवर्सेबल तो यह होता नहीं है, आप बाती जो फटर और रिस्क फैक्टर है उनको कम कर सकते हैं, पर देखी जैनिटी की अनुमानशिक वो बहुत कम हो इसके स्मोकिंग, इनफेक्ट आप अरिता जी यह देखिए कि हम आजकल सीटिंग को की जो आपकी इनक्टिव लाइस्टाइल है, वो भी उसी तरह से आपको एफेक्ट कर दिया, तो वो भी उतना ही बड़ा रिस्क फैक्टर हो गया, तो आजकल सबसे बड़ा जैसे भारज अगर जीवन शैलिख के कारण आपका है, इसमें पहले आपका प्रेन का कुछ पार्ट अफेक्ट होगा, ति आपकी शॉर्ट अप्रम्री एफेक्ट होगा, जो रिस्ट इन्सिडेंट वे उन भूलें, और उसके बाद थोड़ा आपका और बीमारी का प्रोग्रेशन आगे बड़ा, फिर आप और बोलने लग गए, तो यहां पे केर लीवर्स का बहुत रोल है, फैमिली का बहुत बड़ा रोल है, ताकि अगर बीमारी इस तरह के लक्षन नजर आ रहे हैं, तो फिर वो समय से ट्रीटमेंट, मैनेजमेंट का ध्यान रखें, दॉक्तर का फॉलो अगर टेस्टी की रिक्वाइड है, उन सब की जो का मिशेश तोर पे ज्यान रखें, जी, अब हमने अलजाइमर और डिमेंशिया को तो काफी हद तक समझा है, अब जो एक बहुत ही एहम सवाल हो जाता है, जब आपके परिवार में कोई डिमेंशिया या अलजाइमर का मरी है, आप ये भी बताएं कि किन चीजों की कमी से आपको अलजाइमर का खत्रा बढ़ जाता है, दोनों सवाल अगर आप मुझे एक बार में जवाब दे पाइं, डॉक्टर सचे, अलजाइमर का खत्रा किसी चीज की कमी पे डिपेंडेंट नहीं है, अच्छा, दिमेंशिया क अगर बीमारी है तो उसके साफ से, अगर अलजाइमर है तो अरली मेडिकल इंटर्वेंशन और कुछ ने ट्रीटमेंट ओप्शन जो निकल कर आ रहे हैं, अभी तक अलजाइमर का कोई कॉई कॉई कॉंक्रीट इलाज नहीं है जिसको इसे जड़ से खतम कर सकें, बट इसके मैनेजमेंट और पहले से बहतर हो चुकी है, इसमें कुछ समझना पड़ेगा कि ब्रेन इस लाइक कंप्यूटर, कंप्यूटर में जा सिगनल रिले होता है, इस बाइ इलेक्टिकल स्टिमूलेशन, इलेक्टिकल करंट फ्लो, सेम वे ब्रेन में ये करंट भी नवर सिस्टम सोपार में न दोल्ग साइब आउन जाएं जाया जाया मंग में, खून का दोरा बढ़ाया जाया में, एक कमी आना उसके फंक्शिनिंग में जैसे अप्स्क्षणिन्ग में बहता है कि इनसान को और इन्सन पूरी नहीं मिलती है और दिमाग की फंक्शिनिंग डिलेक्टि कर बट जो कुछ चीजें पिछले 6-8 साल में उनमें से एक है डीप ब्रें स्टिमुलेशन जैसे परकिंसन या डिस्टोनिया सब्रोग के लिए किया जाता है तो दिमाग में दो वायर डाल के और पेस्मेकर लगा के उस एरिया की एक्टिविटी को रेगुलेट कर सकते हैं डीप इसके लाबा हाई फ्रेक्वेंसी टीमेस और एक इंफ्रारेट लेजर यह दो तीन में जिससे कि ब्रें के अंदर मैपिंग करके जो ब्रें का सरक्रिट ठीक से काम नहीं कर रहा है उसको एक्सटर्नली स्टिमुलेट करके इस सिंटम्स को इंप्रूब कर सकते हैं जी डॉक्र सचीन आपने बात कही कि ब्रें तक ब्लड फ्लो का पूरी तरह से ब्लड फ्लो अच्छा रहे यह बहुत जरूरी है कि आप डिमेंशिया या आल्जाइमर से काफी हद तक बच सकते हैं या खुद को थोड़ा खत्रा कम कर सकते हैं तो योग में ऐसे बहुत सारे योगासन है जैसे कि शीरशासन हो गया और वो क्या योग भी इसमें किसी तरह से अगर आप नियमित रूप से योगा करते हैं तो वो आपको मदद कर सकता है योगा करने से आपका स्ट्रेस लेवल कंट्रोल में रहता है आपका सर्कुलेशन बढ़ता है उसका फाइदा तो योगा जो रेगुलरली ओपका बी-प अड्य यांति अर फिर आपका एक अजिकर अमदद करें वह आपकर जरूर मदद करए इसकेसाथ नियमित दवाइ एक्सराइज योगा कि जैकिस्वीडिशाइदा कि इड्वेगाटार बदा मजोओ घुक्तर संमीर आपने एक बात उ जैनेटिकल टेस्टिंग की, उसको थोड़ा विस्तार में बताएं कि वो किस तरह से मददगार हो सकती है। जैनेटिकल टेस्टिंग की, जैनेटिकल टेस्टिंग की, जैनेटिकल टेस्टिंग कुछ अविलेबल होते हैं। इसका रिक्लरली इसका रिस्क वेटर आया है, ताकि उस तरह से उसका ट्रीट्मेंट मैंडिमेच्प्र पलाइन किया जा सके। सभीतने शाज़ेंदे को सब्वेलिमिता अनिकली अनिक्रिवाकिंट्रियॉ इसमें बस देखना जरूरी है, जो बिमारी है, इसमें बि नहीं को नहीत करें. कि इतना फ्रिक्वेंटली वह एपिसोड हो रहा है और कितनी जुरेशन तक रह रहा है और उसकी इंटेंसिटी कितनी है यह सब कुछ चीजें देखनी जब हुरी है काई पाटी मोटी कीजें गे-to-day लाइन को हमारी होती है कि हम ऐसे पूट जाए और वह कितनी के पास पहुंच सके और नुरॉलोजिस्ट के पास इसका ट्रीटमेंट अवेलेबल होता है तो सही डॉक्टर के पास पहुंच है जब हुआ जब भी आसा कुछ चीज लगे कि ठीक बहेवियर नहीं है यह बार बार चीजें बूली जा रही है तो इनिशली एक नुरॉलोज इसे हैं आपने फिजीशन से कंसल्ट करना चाहिए फिजीशन एक हद तक बता सकते हैं कि किस कारण से हो रहा है और उसके बाद अगर रेक्वार्मेंट हो वह आपको रइफ़ करेंगे निरॉलोजिस्ट के पास निरॉलोजिस्ट को उसके साथ में एक multidisciplinary team रहना चाहिए इ नहीं जाईएगा नहीं और सवालों के साथ हम यहीं हैं ब्रेक के बाद आपका स्वागत है मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर सचिन का अन्धारी हम बात कर रहें अलजाइमर पर और एक आखरी सवाल जल्दी से ले लेते हैं डॉक्टर सचिन से कोई भी लक्षन जब आरे हैं तो जल से जल इसको पहचाना जाए पकड़ा जाए और इलाज शुरू किया जाए जो मौडिफाइबल फेक्टर हैं उसके हिसाब से शुगर कंट्रोल, ब्लड प्रेशर कंट्रोल, स्मोकिंग बंद करना और कुछ दवायों का शुरुआत करना या फिर जैसे ब्रेन स्टिमूलेशन या ऐसे मेथड के बारे में सोच पाना जल्दी पकड़ने पर आप बीमारी को डिले भी कर सकते हैं और इसे बच भी सकते है लेकिन अगर इसको इग्नोर किया जाएगा तो डेफिनिटली एक स्टेज के बाद इसमें इंप्रूमेंट आने के चैंसे घट जाते हैं शुक्रिया डॉक्टर तो ऐसे ही और इंफरमिशन से भरे शोज के लिए आप ND TV से जुड़े रहें आज हमने पूरी कोशिश की कि अलजाइमर और डिमेंशिया से जुड़ी हर समस्य और हर सवाल का जवाब हम आपको दें अगले शो में जल्दी ही मैं अनीता शर्मा आपसे फिर मिलूंगी तब तक अपना खयाल रखें, सेहत मन रहें, हसते मुस्कुराते रहें और हाँ, NGTV इंडिया देखते रहें